नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India. मैं आपके साथ प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए आज की खबरों पर एक नज़र डालते हैं। मणिपुर में हमला, शहीद के अंतिम संस्कार में बोले पिता, एक बेटा लौटा है, दूसरा लड़ता रहेगा। मणिपुर में हुए आतंकी हमले में एक कर्नल समेत चार जवान शहीद हो गए। कर्नल विप्लव त्रिपाठी की पत्नी और मासूम बेटा भी इस हमले के शिकार हुए। इस बीच शहीद जवान कथनेई कोयनाक के अंतिम संस्कार के दौरान उनके पिता का एक बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसे सुनकर हर किसी का सीना गर्व से चौड़ा हो गया। इस वीडियो को खुद भारतीय सेना ने रीट्वीट किया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि मणिपुर आतंकी हमले में शहीद हुए राइफलमैन कथनेई कोयनाक के पार्थिव शरीर के पास उनके पिता खड़े हैं। इस दौरान उन्होंने ऐसी बातें कही जिसे सुनकर हर देशवासी को गर्व होगा। कोयनाक के पिता ने कहा कि अभी उनका एक बेटा और जिंदा है, वह देश की सेवा करना जारी रखेगा। एक बेटा लौट आया, अब दूसरा देश सेवा करेगा। शहीद कोयनाक के अंतिम संस्कार के दौरान उनके पिता ने कहा, मैंने अपने दो बेटों को देश को मजबूत बनाने के लिए दिया था। आज एक लौट आया है, मेरे पास एक और है। कोयनाक का भाई उसी की तरह देश की सेवा करता रहेगा। आपको बता दें कि 13 नवंबर को मणिपुर आतंकी हमले में राइफलमैन कथनेई कोयनाक शहीद हो गए थे। कोयनाक का नागालैंड के तिजित में अंतिम संस्कार किया गया। इस हमले में कोयनाक के अलावा colonel Biplab Tripathi, rifleman Shyamal Das, Suman Swargiary, RP Meena भी शहीद हुए थे। कर्नल त्रिपाठी की पत्नी और एक बेटा भी इस हादसे के मारे गए। हमले की एमएनपीएफ ने जिम्मेदारी ली है। इस बीच एमएनपीएफ ने इस हमले की जिम्मेदारी ले ली है। संगठन ने एक नोट जारी कर कहा कि हमला करने वाले लोग इस बात से अनजान थे कि काफिले में कर्नल की पत्नी और बच्चा भी मौजूद थे। नोट में कहा गया कि वे संवेदनशील इलाकों में परिवार को साथ लेकर न आएं। बता दें कि ये हमला भी तब हुआ जब छह असम राइफल्स के commanding officer colonel Biplab Tripathi forward camp से वापस लौट रहे थे। उस समय उनके काफिले में उनका परिवार भी मौजूद था। तो आज के लिए इतना ही। आगे तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।